अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज की जो मेरी वीडियो है वो है, उसका टॉपिक है surds एंड their application. ये हमारी जो mathematics की नाइन्थ class की बुक है, इसके chapter नंबर 4 जो है इसकी exercise है 4.7। तो इसके जो क्वेश्चन नंबर 5 है, if x is equal to under root five plus two, find the values of x plus one by x and x square plus one by x square. ये वाला क्वेश्चन मैं आज आपको सॉल्व करवाऊंगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्वेश्चन लिख लेते हैं। Exercise है हमारे पास 4.7, इसका क्वेश्चन नंबर है 5। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से हमें गिवन है, if x is equal to under root five plus two, ये हमें एक surd गिवन है। तो उसके बाद हमने वैल्यूज किस किस की फाइंड करनी है, x plus one by x की भी हमने वैल्यू फाइंड करनी है और x square plus one by x square की वैल्यू भी फाइंड करनी है। अगर हो सके तो मेरे channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो हम लोग इसे किस तरह से सॉल्व करेंगे, हमने सबसे पहले यहाँ पर लिखना है solution. Solution के बाद हम लिखेंगे एस एक्स। हमें पता है ऊपर हमें एक्स क्वेश्चन में गिवन है कि एक्स जो है वो under root five plus two के बराबर है। तो then फिर क्या होगा कि जो हमारे पास वन बाई एक्स होगा वो इक्वल होगा, यानी अगर एक्स को हम उल्टा करते हैं तो वन बाई एक्स हो जाएगा और इसकी अगर हम लोग उल्टाते हैं तो ये वन ऊपर चला जाएगा, इसके नीचे अगर कुछ नहीं है तो वन है, तो ये हो जाएगा under root five plus two. ये हमारे पास इस तरह से आ जाएगा। अब उसके बाद हमने यहाँ पर आगे क्या करना है, ये जो नीचे वाला, जो नीचे हमें जो भी वैल्यू गिवन हो, surd जो भी नीचे हमें गिवन हो, हमने क्या करना है इसके कंजुगेट से, कंजुगेट में आपको बताती चलूं, कंजुगेट जो भी होता है वो इसका यानी साइन का सिर्फ फर्क होता है, बाकी वही चीज होती है जो हमें नीचे गिवन है यहाँ पर। तो अगर under root five plus two है तो इसका कंजुगेट जो होगा under root five minus two होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके कंजुगेट से multiplied and divide by, multiplied and divided by under root five minus two, यानी इसके कंजुगेट से हम मल्टीप्लाई भी करेंगे और डिवाइड भी करेंगे। अब इसका यानी उल्ट में आपको बता दूं उसका कंजुगेट होता है, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा, हम लोग ये वन बाई एक्स इधर लिख लेते हैं, वही नीचे उतार लिया। अब हमारे पास है one by under root five plus two. ये यही चीज़ हमने दोबारा इसी तरह से नीचे उतार ली। हम इसके मल्टीप्लाई भी कर रहे हैं और डिवाइड भी कर रहे हैं इसके कंजुगेट से। कंजुगेट इसका आ जाएगा अंडर रूट फाइव माइनस टू और ये डिवाइड भी होगा अंडर रूट फाइव माइनस टू के साथ। अब जो ऊपर वाला नंबर होगा ऊपर वाले से आपने मल्टीप्लाई कर लेना है, यानी वन को अंडर रूट फाइव माइनस टू से अंडर रूट फाइव माइनस टू से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास यानी वन किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई होके वही आ जाता है। तो नीचे हमारे पास a plus b into a minus b, तो हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं, यानी अंडर रूट फाइव इसका भी यानी ए का भी स्क्वायर और माइनस बी का भी स्क्वायर, यानी a plus b into a minus b, a square minus b square. यहाँ पर ये हमने फार्मूला अप्लाई कर दिया। फार्मूला में यहाँ साइड पे लिख लेती हूँ a square minus b square is equal to a plus b into a minus b. ये हमने यहाँ पर फार्मूला उतार लिए। ये मैं बताती चलूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड के पेपर के लिहाज से भी, और अगर आप किसी कैडेट कॉलेज वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिहाज से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मस्ट ये बोर्ड के पेपर में तो मस्ट ये ज़रूर ज़रूर आता है ये वाला क्वेश्चन। यानी इसी तरह की ये जो इस एक्सरसाइज के हमारे पास पाँच से लेकर दस तक जो क्वेश्चन है आप चेक कर सकते हैं पास्ट पेपर्स को, उनमें लाजमन एक क्वेश्चन यहाँ से उठाया जाता है। तो ये हमारे पास यहाँ पर क्या आ जाएगा अंडर रूट फाइव माइनस टू, हम इसे उसी तरह से लिख लेंगे अंडर रूट फाइव माइनस टू। तो यहाँ पर नीचे ये जो स्क्वायर है अंडर रूट के साथ, अंडर रूट की जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई टू। ये वाला जो रूट है तो ये स्क्वायर के साथ यहाँ पर यानी टू के साथ कट जाएगा, इधर बच जाएगा फाइव नीचे और यहाँ पर बच जाएगा माइनस टू का स्क्वायर लिया तो फोर, और ऊपर हमारे पास जो रहता है वो यही रह जाता है कि यहाँ पर ये हमारे पास वन बाई एक्स हम उसी तरह से साथ साथ लिखते रहेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास अंडर रूट फाइव माइनस टू और नीचे हमारे पास रह जाता है वन। तो नीचे वन जो है वो लिखा नहीं जाता, तो वन बाई एक्स की हमारे पास जो वैल्यू आ जाती है वो क्या आ जाती है यहाँ पर अंडर रूट फाइव माइनस टू, यानी ये हमारे पास वैल्यू आ गई है वन बाई एक्स की। तो अब ये क्वेश्चन को आपने दोबारा से मैं क्वेश्चन की तरफ आपको ले चलूं कि एक्स हमें गिवन था अंडर रूट फाइव प्लस टू और हमें वैल्यू किसकी फाइंड करनी है x plus one by x की। तो यहाँ पर देखें हमने x plus one by x की जब वैल्यू फाइंड करनी है तो हम लोग इसे इस तरह कर सकते हैं x plus one by x हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। तो अब x की जगह पे हम आगे x की वैल्यू डाल लेते हैं। x की वैल्यू यहाँ पर हमारे पास, यहाँ पर आप देखना कि हमेशा आपके पास नीचे वन ही आए, वन आए तो इंशाल्लाह यहाँ से आगे आंसर यहाँ तक यानी आपका क्वेश्चन फिर ठीक होता है। अगर नीचे वन वैल्यू बचे, वन बचे तो ठीक है। यहाँ पर x plus one by x की हम वैल्यू फाइंड कर रहे हैं तो x तो हमें ये ऊपर क्वेश्चन में गिवन है, ये देखें अंडर रूट फाइव प्लस टू, यानी x की जगह हमने x की वैल्यू डाल ली, आगे प्लस है तो हम प्लस लिख लेंगे। वन बाई एक्स की जगह जो हमने वैल्यू फाइंड आउट की है अंडर रूट फाइव माइनस टू। अब यहाँ पर भी मैं एक और बात आपको क्लियर करती चलूँ कि यहाँ पर एक टर्म जो है वो लाजमन यहाँ पर कटेगी, यानी एक के साथ डिफरेंट साइन होगा। ये देखें जिस तरह ये प्लस टू है तो ये माइनस टू से यहाँ पर कट गया, तो x plus one by x जो है वो हमारे पास आ गए under root five plus under root five. जब ये दो दफ़ा अंडर रूट आ रहा है तो इसका मतलब है यहाँ पर भी इसका वन है और यहाँ पर भी इसका वन है, तो ये हमारे पास आ गया टू अंडर रूट फाइव। ये हमारे पास एक साइड का आंसर आ गया, यानी एक का आंसर आ गया जो हमें उसने कहा था x plus one by x is equal to, ये आपने फाइंड करना था, तो हमने ये यहाँ पर फाइंड किया, तो ये हमारे पास इसका हो गया आंसर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर मैं आपको ये क्वेश्चन समझाती हूँ, अगर आपको बाकी क्वेश्चंस की भी समझ ना आए तो काइंडली आपने मुझे कमेंट्स में बताना है, इंशाल्लाह मैं बाकी तमाम क्वेश्चंस पे जो भी आपको मसला हो मैं उस पर लाजमन वीडियोस बना दूंगी। अब ये हमने वैल्यू इसकी निकाल ली। अब हम वैल्यू निकालते हैं x square plus one over x square की। तो यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर अब आगे इसकी x square plus one over x square की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे पास पीछे x plus one over x की वैल्यू आई है हम उसी को क्या करेंगे, स्क्वेयरिंग, इसको हम इक्वेशन वन का नाम दे देखते हैं, इक्वेशन वन यहाँ पर, तो हम इसे क्या करेंगे, squaring equation one on both sides, यानी बोथ साइड्स पे हम इसका स्क्वायर कर लेंगे। X plus one by x is equal to two under root five, तो इसका भी हमने स्क्वायर ले लिया और इसका भी हमने स्क्वायर ले लिया। तो अब मैं यहाँ पर आगे इस तरह से सॉल्व होगा, ये जो हमारे पास आ रहा है ये हमारे पास ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फार्मूला आ रहा है, यानी ए प्लस बी जो है उसका होल स्क्वायर, तो ये होता है a square plus two a b plus b का स्क्वायर। ये हमारे पास ये वाला एक फार्मूला होता है, ये भी मैंने पहले a square minus b square वाला फार्मूला लिखा था। तो यहाँ पर ये देखें ए प्लस बी का होल स्क्वायर, हम इसे खोलते हैं, ए का square plus two into a into b, b हमारे पास है one by x plus one by x का स्क्वायर और इज इक्वल टू टू के ऊपर अलग से स्क्वायर ले लेते हैं इस टू के ऊपर, और अंडर रूट फाइव के ऊपर अलग से स्क्वायर ले लेते हैं यहाँ पर। तो ये देखिए ये वाला एक्स इस एक्स से कट जाएगा, पीछे हमारे पास बच गया एक्स स्क्वायर प्लस ये वाला टू बच गया और प्लस वन का हमने स्क्वायर लिया तो वन और एक्स का हमने स्क्वायर लिया तो ये आ गया एक्स स्क्वायर। तो अब यहाँ पर टू का स्क्वायर हमारे पास आ गया है फोर। अब ये वाला जो स्क्वायर रूट है, ये वाला स्क्वायर रूट हमारे पास इस ऊपर वाले स्क्वायर से कट जाएगा, ये रूट यहाँ पर स्क्वायर से कट गया, तो हमारे पास पीछे यानी मल्टीप्लिकेशन हो रही है टू इंटू फाइव, तो हम इंटू की यानी डॉट की जगह हम यहाँ पर फाइव मल्टीप्लाई का साइन डाल देते हैं। यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा x square plus two plus one by x square is equal to four five ज़ार ट्वेंटी। तो अब हमने देखिए असल में वैल्यू फाइंड करनी थी x square plus one over x square की, यानी हमें ये टू यहाँ से बीच में से हटाना है, तो हम क्या करेंगे x square plus one by x square is equal to twenty. ये जब हम इक्वलिटी के दूसरी साइड पे लेके जाते हैं तो ये हो जाता है, साइन चेंज हो जाता है, यहाँ पर प्लस टू है, दूसरी साइड पे जाके माइनस हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। अगर साइन यहाँ पर प्लस के तो उधर माइनस होता है, इधर माइनस हो तो उधर प्लस हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक्स स्क्वेयर, आपको एक और बात मैं बताती चलूँ, काइंडली हम लोग देखें, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आपको भी चाहिए कि हमारे साथ थोड़ा सा कोऑपरेट करें, हमारी वीडियो को बीच में स्किप ना किया करें, हमारी एवरेज जो है वो चैनल की गिर जाती है, तो काइंडली हो सके तो हमारी वीडियोस को पूरा देखा करें, इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। तो ये हमारे पास जो आंसर आया है वो आया है x square plus one over x square का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बोर्ड के पेपर्स के लिहाज से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको किसी भी चैप्टर यानी टेंथ तक के मैथ में किसी किस्म का कोई इशू हो तो काइंडली आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं, इंशाअल्लाह मैं उस टॉपिक पर ज़रूर वीडियो बना लूँगी। अपने आने वाली वीडियो तक के लिए आपसे इजाज़त चाहती हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much.